नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है प्रिया ट्रावल लाइड में दिल्ली अपने प्राचीन और खूबसुरत इमारतों के लिए जाने जाती है दिल्ली में मुगलों के संस्कृती का एक खूबसुरत संगम देखने को मिलता है दिल्ली में कई ऐसी जगह है जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं तो आईए आज हम अपने वीडियो में आपको बताते हैं कि दिल्ली की कौन से देखने लाएफ जगह है जहां एक बार जाना तो बनता है मिर्जा गालिप की हवेली मशूर शायर मिर्जा गालिप को भला कौन नहीं जाना लेकिन क्या आपको पता है कि दिल्ली में उनकी यार में एक हवेली भी है जी हां दिल्ली के चान्दी चौक इलाके में मिर्जा गालिप की हवेली या हवेली देर सो साब पूरानी अब इसे एक म्यूजियम में बदल दिया गया यहां आपको मिर्जा गालिप की शायरी के साथ उनकी पैंटिंग और तस्वीरे भी देखने को मिलें अगर आपको शायरी और इतिहास में रुची है तो यहां पे जरूर चाहिए अग्रसेन की बावली जंतरमंतर के पास थे इसका निर्माट साल 1908 में राजा सुर्यवंशी ने कराया अगर आप कभी दिल्ली की भागतवर वाली जिन्देगी से खुड़ा सुकुन चाहते हैं तो यह जगा आपके लिए बेस्ट हो फोटोग्राफिक के लिए यह जगा काफी अच्छी है आधम खान का मखबरा आधम खान के मखबरे का निर्माट 1561 में हुआ था इस मखबरे को हुगल शासक अकपर के दिल के करीब बताया जाता है अगर मुगलों की संस्क्रिती के बारे भी जानने की रूची है तो एक बार आप इस मखबरे में जरूर जाइए सत्पुला ब्रीज मालवी या नगर में स्थित सत्पुला ब्रीज अब किसी गुमनामी में खोच चुका है सत्पुला ब्रीज साथ ब्रीजों को जोड़ कर बनाया गया है सुल्ता मुहमद शाह तुगलग ने इस ब्रीज को अपने बचाव के लिए बनाया था संजयवन यह सुनकर आपको हैरानी जरूर होगी कि दिल्ली में जंगल दी संजयवन यू तो एक पार्क है लेकिन यह इतने बड़ी शेत्र में फैला हुआ है कि यह जंगल जैसा लगता यहाँ पर चारो तरफ हरियाली और विभिन पक्षियों की प्रजादिया भी है वैसे कुछ लोगों ने संजयवन को भूतिया करार दिया है तो अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्रेब कीजिए और कोई जानकारी के लिए आप हमें कमेंट सेक्शन में पूल सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपके सवालों के जल से जल जवाब देंगे तो देखते रहे यह प्रिया ट्रावल लाइन है